हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और देखिए हमारे नए वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जगन उद्रोगाजी.com पर आप सब का स्वागत है दोस्तों LG कमपनी ने भारत में हाली में अपना नया स्मार्टपोन और भारत में इसकी कीमत करें 45,000 रुपए है याने कि दोस्तों ये एक हाई-ेंड स्मार्टपोन है भारत में लगारत में लगारत में इसकी प्रीबुकिंग भी चल रही है लाँच इवेंट में कमपनी ने जान करें दी है कि स्मार्टपोन के सभी मज़ेदार और खास फीचर्स के बारे में जान लेते हैं तो स्मार्टपोन के एम का आश्यत है इसमें दिया गया बड़ा फुल विजन डिस्प्ले और डुवल डियर कैमरा स्मार्टपोन में एक 6 इंच का COD HD Plus OLED फुल विजन डिस्प्ले है इसका स्क्रीन रेजोलूशन 1440 x 2880 पिक्सल का है स्क्रीन की देंसिटी 538 PPI की है और HDR10 सपोर्ट से लेस है पता दे कि अभी यह फीचर बहदी कम स्मार्टपोन में उपलब्द है इस फीचर से किसी भी सीन क को देखने पर अलग सीने में कॉलिटी का अनुबह होता है इसके आलावा क्लर को बैटनेस को भी अच्छी तरह से कंट्रोल किया जा सकता है स्क्रीन से ही जुड़ा इस डिवाइस में एक फ्लोटिंग बार इंटरफेस है जो पिछले वी स्रीज वेरेंट में देखे गए से या लोग बैटन को दबाने के आवशकता नहीं होगी दोस्तो और वर्वल डिस्प्ले शांदार है बड़ा है इस पर गेम स्केलने मूवी देखने या काम करने में मज़ा आएगा डिस्प्ले के बाद अब बात आती है कैमरा की LG V30 Plus के Dual Year Camera Setup में अपचर F1.6 वो 71 डिग्री वाइड एंगल लेंज के साथ 16 मेगा पिक्सल का सेंसर और अपचर F1.9 वो 120 डिग्री वाइड एंगल लेंज के साथ 13 मेगा पिक्सल का सेंसर दिया गया है कैमरा में एक प्रिस्टल क्लियर लेंज है जिससे कलर रिप्रोडॉक्शन और सपस्ट अच्विर लेने के लिए दिया गया है तोस्तों कैमरा की पुरी जानकारी दें तो इसमें कई अनुके और जबदस फीचर्स दिये गए है सीने एफेक्स से अलग-अलग तरह के 16 कलर ग्रेट्स और अनुके टोस में कॉलिटी वीडो शुटिंग की जा सकती है कमपनी का कहना है कि फील्टर्स का इस्तेमाल करने पर पिक्चर्स की कॉलिटी कम होती है परन्तु इस सीने एफेक्स में दिये गए प्रिशेट से पिक्चर्स कॉलिटी अधिक बढ़िया होगी ये कैमरे DSLR को बढ़िया तरीकी सेटक कर दे सकता है F1.6 के बढ़िया अपर्चर से कम रोशनी में भी अच्छी लाइट वाली तस्फिर आती है और पिच्चर्स की शापनेस वा कलर क्लारिटी आकशक लगती है कैमरा में दिया गया ग्लास सेंसर ब्राइटनेस तस्फिरे लेने में मुदद करता है दोस्तों इस कैमरा में 10 बिट HDR इमेज सेंसर का भी सपोर्ट दिया गया है यानि कि दूसरे कैमरा की तुलना में इस सेंसर के कारण RGB 30 प्लस का कैमरा दो गुना जाता तरीके से कलर्स को कैप्चर करता है इससे तस्फिरे, रंगीन और फ्रेंस दिखाई देती है किसी भी लाइट में हर एक रंग पिचर्स में कैद हो जाता है और अच्छे depth of field से पिचर्स की clarity भी बढ़ जाती है दियार कैमरा से फ्रेंग के अंदर मुझद किसी भी object पर zoom किया जा सकता है यानि कि zoom पर भी users का पूरा control है ये zoom काफी smoothly होता है इसे वीडियोस में कोई दिकत नहीं आती है वीडियोस अटकते हुए record नहीं होंगे और साथी stability के साथ shoot होगा कुल मिलाकर यूदर, standard और wide angle दोनों कैमरा से ज़रूरत के अनुसर फिचर्स क्लिक कर सकते हैं और high quality में record के गए वीडियोस को बीना quality कम किये compress करने का option भी इस device से मौझूद है record के गए वीडियोस को trim, cut, add sound वे edit करना बहर दी आसान है इसके लिए किसी और app के आवशकता नहीं है इस कैमरा से 30 फ्रेम पर सेकेंड पर 4K वीडियो recording करना संभाव है साथ ही 240 फ्रेम पर सेकेंड पर slow motion HD वीडियो recording भी की जा सकती है अगे की तरफ, lgb30 plus में एक 5MP का wide angle camera दिया गया है जो aperture f2.2 से less है फ्रंट कैमरा भी gesture shot, high quality images, beauty shots और full HD वीडियो recording जैसे feature से less है दोस्तों, हमें camera तारिफ के काबिल लगा पर इतना ही नहीं, इन दो highlights के अलवा भी कुछ खास बाते इस device में दी गई है जैसे कि इस phone में bang and all of sun का 32-bit hi-fi cord deck और B&O play earphone भी दिया गया है 32-bit hi-fi cord deck के साथ बड़ी, साफ, पज़ादा बड़ी आबास का नोबह मिलता है इसमें digital filter का feature भी दिया गया है और sound preset के मदश से पसंद के अनुसार sound setting को भी adjust किया जा सकता है device से sound recording भी साफ होती है वीडियो recording करते समय, smartphone में 3 mic होने से बिना noise और distortion के crisp वा high quality sound record करना संबव है इन बड़ीया features के अलावा ये device dust और water resistance भी है और IP68 certification के साथ आता है और साथ इसाथ दोस्तों ये device shock resistance भी है इस phone में face unlocking features दिया गया है LG V30 plus smartphone, daydream यानि की virtual reality platform को भी supported है तो ये हुई खास features की बात अब body design को भी देख लेते हैं दोस्तों दिखने में smartphone शांदार है ये हलका smartphone है, इसका वज़न 158 gram का है साथ इस 7.3 mm पतले होने की वज़े से इसे हाथों में पकड़ने में भी दिक्कत नहीं होती है device के किनारे पर rear metal finishing के साथ आते है screen bezel less है, जिसे ये और बड़ी लगती है smartphone के rear पर dual camera setup के नीचे गोल आकार में fingerprint sensor मौझूद है दोस्तो rear और front पर corny Gorilla Glass 5 का production दिया गया है तो मजबुच चेश के टकराने पर device रखशित रहेगा इसके अलवा smartphone के camera पर Gorilla Glass Star का production दिया गया है smartphone में heat pipe का feature होने की वज़े से ये smartphone overheat नहीं होता है जो कि काफी अच्छा function है अब technical specifications भी जान लेते है इस phone में Qualcomm Snapdragon 830 processor के साथ 4GB की LPDDR4 XRAM दी गई है बिन डाउट के कहा जा सकता है कि smartphone मकन की तरह चलेगा अब इसे micro SD card के जरिए 2 TB तक बढ़ाना संबव है और phone को power देने के लिए 3300 mAh की बैटरी दी गई है technical specification काफी दमदार है दोस्तों यह smartphone Android 7.1.2 पर आधारित UX 6.0 user interface पर चलता है इन दोनों के मेल से smartphone का software पार्ट में डेरो functions मोजूद है जैसे कि Google Assistant, Bargain, Shotcut Keys, Comfort View, Screen Color, Mini View और Knock-on LG V60 Plus में connectivity के लिए Bluetooth 5.0, USB Type-C port, NFC, GPS, 3.5 mm headphone jack और Wi-Fi जैसे के दूसरे features भी दिए गए है phone में accelerometer, embed light sensor, digital compass, gyroscope और proximity sensors भी मौजूद है तो दोस्तों यह थी पूरी जानकारी LG V60 Plus के बारे में हमारे opinion से यह high-end smartphone कीमत को पूरी तरह justify करता है अनुखे और सरानिय फीचर्स तारिफ के काबिल है दोस्तों अगर आपका budget एक high-end smartphone का है तो आप LG V30 Plus के बारे में सुच सकते है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही उमीद है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा ऐसे वीडियो के लिए हमें like, comment, share और subscribe ज़रूर करें और इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया